मनिस कस्या पर जो NSA लगाया गया है उस NSA को लेकर के सबसे बड़ी खबर आपके मैं अभी बताने जा रहा हूँ मैं कहता था ना वाई NSA, NSA क्यूँ? मा भी कहती थी, NSA क्यूँ? बोडर पर तेज की रक्षा कर रहा, वो पिता भी पूछा, NSA क्यूँ? एक नोकरी के गर परिवार छोड़ के भाई के लिए दर दर भटक रहा, वो छोटा भाई भी पूछा, NSA क्यूँ? उसके छेतर के एक-एक लोगों ने पूछा, NSA क्यूँ? उसके दोस्तों ने पूछा, NSA क्यूँ? पूरे बिहारवासियों ने पूछा, NSA क्यूँ? सुप्रिम कोट ने भी पूछा था वाई एने से एने से क्यूँ और आज और आज दोस्तों इस वीडियो को अधिक सदिक शेयर करिएगा सब तक पहुंचाईएगा मैं जो पताने जा रहा हूँ सब तक पहुंचाईए आज तमिल नाडू के कोट ने भी पूछ दिया राज सरकार से की वाई एने से एने से क्यूँ क्यूँ एने से लगाया गया जो भी मामला दर्ज सा वहाँ पे उसमें बेल मिल चुका है सभी केसों में बेल मिल गया अब सरकार ने पूछा है की कि ये क्या जाओरत पड़े कि एनस आपने लगा या इसमें को जबाब दिजिये और तमीलणाडू की सरक जवाlt साब ने क्या कहा है पता है कोट ने क्या गए तमीलणाडू की कोट ने राज सरकार के सच्षियू साहब से शेक्रेटर्ड सब्सक्राइब जबाब दिजिए कि नसे कुछ लगाया गया है और यहां तक की साथ साथ केंदर सरकार के भी सची उमहोदय से पूछ दिया गया है कि देट वाई नसे वाई नसे कंपलसरी इं दिस केस who is moneyшее शाइब what he has done wrong with the country that NSA compulsive for that person but nobody has no answer they are completely playing bad game with the money कश ठब्ध बिहार this is the bad game ये सबसे खराब खेल खेला जा रहा है मनिसकसरब के साथ इस सिस्टम के द्वारा जद साहब पुछ रहे हैं इने से क्यूँ कोई सबुत नहीं मिला है मनिसकसरब के खिलाब उस्तरह का किसी और ने वीडियो बनाया लिंक भेजा गया साजीस के तहद और जो बिहारी के लिए छंचन तरपता रहता है पलपल तरपता रहता है बिहारी मौझदूरों के लिए तरपता रहता है हम लोगों के मन में भी हमेशा दर्द रहता है सीने में दरता है कि बिहारी मौझदूरों को कैसे सताया जाता है और बिहार से बाहर जाकर पेपर पर पेपर पर चावल डाल खाते हैं कि खाते कि नहीं खाते हैं इमानतारी से सीना पर हाथ रखके कहिए या कि बिहार से बाहर राने वाले जितने भी लोग हैं कामाने के बाद त्थीसजचह OMG छाँ ऐने पदा धेला बाद मंजदूरी करनेरे फर्टक्री में काम करनेकת बद ग बृडडिंग में काम करने के बाद वृट पार्फ पर बेट के चावलम पेपर में चावल और रोटी खाते हो पहते हो खाते हो तैंप क्वार रहा chef कि मैंने अपनी आखों से तेखा है वह दर्द सथक्राइब को जोस जूरुण 1 की सब्सक्राइब और सब्सक्राइब ही हम को यह क्यारी आपने मेहनत के दम पर अपना पहचान बदाना जांते हैं अपने काबियत के दम पर अपना पाचान बाना न जानते हैं, हम तो ये भी नहीं कहते हैं कि हम आपने हिस्सा से बाट के देजिए हम तो ये कहते हैं कि भ Signal K!' करने का, एक मुखा देजिए दो हम यह बताने का कि हमारे अंदर में क्या T Al resurrect है लेकिन अई यह साजस्स पे साज़िस साजस्स अपने बेटियों की जिंदिकी बनाने के लिए किसी भी किसान मजदूर और जवान के बेटों की बली चढ़ा दी जाएगे क्या चुरत पड़ गए थी यार बहुत ऐसे से भी मनिश का सब से भी जादा जादा पोपुलर लोग हुए हैं उनसे तो इस तरह का भेदभाव नहीं किया गया फिर मनिश का सब के साथ यह बहुत सारी यूटूबर है बहुत सारे सोचल क्रिश और हैं बहुत सारे पत्रकार है काम करते हैं अब सत्त है की गुलामी किया थो गुलामी बर दोका चटू कारिता नहीं किया तो दोसी तो सुन लो साहब मैं कहना चाहता हूं हम भीहारी है भीहारी तुम्हें भी दिख रहा है यहां सूखा है मुझे भी दिख रहा है यहां सूखा है पर अपने पर्यास अपने पर्यास का एड़ी इतना रगड़ेंगे इतना रगड़ेंगे यही रगड़ेंगे एक बार फिर ऊँटेंगे यारी बार फिर आपको क्यक लगता है कि साजी समें किमयुसरा बाला दिए तोड़ तकत के लिए आप हम कानून को साथ में लेके चलने का काम करते हैं काही के भी काही कभी एड्मिस्ट्रेशन हो बताए कि उन्हें हम सपोर्ट नहीं करते हैं उनके करवाही में हम सपोर्ट नहीं करते हो उनका मान सम्मान नहीं करते हो उनका इज़त नहीं करते हो पहुत सारे कनून के भी लोग है लाचार हैं, क्या करें? आदेस हैं आज है, आज के डेट में मैं बता रहाएं 가 अब लोगों को सबसे बड़ी चीज एन्-स से को ले करके जबाब मांगा गया है जबाब के दूनों के मुझसा चीँ से जबाब मांगा गया है कि क्यों एने से लगाया कि आप एक पत्रकार पर there is no any proof against maniscus अप there is no any proof now till now they have no agenda they have no proof कोई सबूत नहीं है चार सिट समीट नहीं हुगा उसके अभाव में बेल मिल जाता है अन्दाजा लग रहा है आप लोग को किस तरह का साजी सुआ था अबरी के मोगी गाउवर के भाउजी किसान और मजदूर जावाने के बेटा कमजोर हुआ है राजनिती करने के लिए किसी के पॉपुलिटी से इतना मत जलिए कि किसी भी हद तक गिर जाना पड़े सरकार में जो लोग है उनसे बैचारिक मत भेद है उनके कार्यों से मत भेद है कुछ लोगों के भरश्चाचार से मत भेद है उसका भी रोध हम लोग करते है आगे भी करते रहेंगे पहले के भी लोग थे जो यह कहा करते थे कि लिए बिर पानी साबुन विना निर्वल करे सुखाए कि बुराई करने वाले कमी दिखाने वाले को अपने पास में बैठा के रखते थे राजा लोग कि इसके वज़ा से मुझे कमियों को पता चले का उसको सुधार लेने का काम करेंगे लेकि नहीं लेकिन आज कमी दिखाओगे तो जेल जाओगे ब्रश्टचार की खबर अगर आज बिहार सरकार में बैठा हुए कुछ लोग केंदर सरकार पर आरोप लागा ते हैं कि सत्ता के दमपर سी विया इडिे के इंकम टेक्स रहे चाले चापा मारी करवाते हैं तो भाईया मेरे आपने भी तो अपने सत्ता के दमपर कुशन कुश इंद्र सुधर रहे हैं गें की रहते हम की दिख इंदकी हो रहा है भिए नहीं होना चाहिए आपना मलवा बड़ बड़ बात आपना मलवा मता परहां थे अईसे नहीं होने चाहिए जैकिन कोई फरक नहीं पड़ता है आज बिहार की आज बिहार के और तीसो जिला का बात मैं करता हूं बिहार के हर जिले की बात करता हूं हर जिले से हर जिले से लाखों नाजवान मनिस क और मैं आवाहन कर रहा हूं मैं मिल रहा हूं सबसे जाकर मैं टीम खड़ा कर रहा हूं एक नए बिहार की परियास कर रहे हैं नौजवान हैं परियास कर रहे हैं बिहार में परियास करने का सबका अधिकार है कानून सबको अधिकार देता है कानून सबको अधिकार देता है बो और गरीब मजदूर जो हर जाती में पाए जाते हैं गरीब मजदूर जो बिहार से बाहर जाकर तरपते हैं उनका परिबार यहां बिहार में तरपता है कमी के वज़ा से वो तडबते रहेंगे अगर उस तडब को दूर करना है उस मजबूरी को दूर करना है उस बेवसी को दूर करना है तो बिहार को ससक्त होना होगा बिहारीों को ससक्त होना होगा और बिहारीों को बिहार में भी रोजगार मिले चाहिए या सोर वजगार मिले या उनको अपना रवजगार मिले अपनी वेवसाई कराने का वह छूट दिया जो उतना वेवस्था करा जा तब जाके बिहार संब्रिट होगा अब देखिए ना जिस दिन इस नौजवान सब कर जमाना आएगा ना बिहार से बाहर के देख इंदुस्तान के अने अने राजियों के लोगों को आना पड़ेगा रोजगार के लिए अने राजियों को आना पड़ेगा है नोकरी करने के लिए हम लोग हमारे बिहार के फैक्ट्रियों में तब कलेजे को ठंड़क मिलेगी सुकून मिलेगा उस दिन सुकून मिलेगा वो राजनिती हम लोगों करना है वो ब्यवस्था स्थापित करना है बिहार में और होगा हर जाती हर धरम पे लोग मेरे साथ है हमारे साथ है और वो हमारे ताकत है और मनिस्का से पर बहुत जल्द एने से हटने जा रहा है उसी संविधान उसी कानून पर हमें भरोसा है जिस मुझे पूरा भरोसा है कि हम लोग के सांथ नया होगा जय हिंद जय बिहार इस वीडियो को अधिक साथी शेयर करके जरू सब तक पहुंचाने के काम करिए प्राम